Desert Vipers versus Sharjah Warriors. दोस्तों जो इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी का चौथा मैच है ना, Desert Vipers versus Sharjah Warriors के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे शारजा वॉरियर्स की बात करें तो इनमें जो खिलाड़ी हैं काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है, लेकिन पहले मैच में ना चले तो दूसरे मैच में कौन से ऐसे बल्लेबाज हैं जो सबसे ज़्यादा रन बनाएगा और कौन सा गेंदबाज है जो सबसे ज़्यादा विकेट निकालेगा, हम ना आज की वीडियो में ये जानेंगे। क्योंकि अगर ये ना जानेंगे तो जैसे पिछले मैच में बड़े बड़े प्लेयर थे, बड़े बड़े गेंदबाज थे, हमने ले लिया और चले नहीं, अपनी फंटेसी क्रिकेट की जो टीम थी बेकार हो गई। वहीं डिजार्ट वाइपर्स की बात करें तो इनकी जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन होगी वो क्या होगी और जो प्लेइंग इलेवन में खेलेगा उसमें कौन बढ़िया परफॉर्मेंस कर पाएगा कौन नहीं कर पाएगा, ये भी तो जानना होगा, तभी तो फंटेसी क्रिकेट की विनिंग टीम बना पाएंगे। तो फिकर नोट, पूरी वीडियो देख ले, आपका भाई आपको बताने वाला है एक एक प्लेयर के बारे में कौन चलेगा कौन हो जाएगा फ्लॉप। और दोस्तों ये जो मैच है ना Dubai International Cricket Stadium Dubai में खेला जाएगा। तो यहाँ का पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, कितना स्कोर बनेगा, क्या वो चेंज होगा या फिर डिफेंड होगा, या यहाँ के मैदान पे कौन सी ऐसी टीम है जो बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और आज का जो मैच होगा उसे अपने नाम पे करेगी, इसे भी जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो इंपॉर्टेंट वीडियो है ना, ऐसा करते हैं फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो आप भी ना जल्दी से भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर डालो, क्योंकि मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो कोई बाहर से नहीं आएगा और क्या ही करना, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना तो मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो फायदे में, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो और फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन डिस्कस करते हैं। अगर हम यहाँ पे डिजार्ट वाइपर्स की बात करें तो एलेक्स हेल्स और एडम लाइथ ओपन करते नजर आएंगे। तीसरे नंबर पे कॉलिन मुनरो, चौथे नंबर की बात करें तो सैम बिलिंग्स खेलते नजर आएंगे। पांचवें नंबर पर रोहन मुस्तफा, छठवें नंबर की बात करें सरफेन रदरफोर्ड, सातवें नंबर पर टॉम करन, आठवें नंबर की बात करें सारिज अहमद, नौवें नंबर पर रूबल टर्पलमैन, दसवें नंबर की बात करें टाइमल मिल्स और ग्यारहवें नंबर की बात करें तो जैक लिंटोर। तो ये हो सकती है इस मैच की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन किसकी, डिजार्ट वाइपर्स की। और बात करें अगर हम यहाँ पे शारजा वॉरियर्स की, तो जो इनकी पिछले मैच में थी ना बिल्कुल सेम रहेगी, कोई चेंज ना करेगा। मोइन अली अपने प्लेयर्स को एक बार और मौका तो देना चाहेंगे ही ना। तो हमारे पास दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन आ गई। अब जानते हैं इसमें कौन सा चलेगा कौन सा हो जाएगा फ्लॉप, लेकिन उससे पहले ना थोड़ा सा पिच का बिहेवियर, कंडीशन और जो रिकॉर्ड्स है ना उसे भी जान लेते हैं, क्योंकि इसे जानना काफी ज्यादा जरूरी होता है। तो दुबई के मैदान पे ना अभी तक 107 मैच खेलेगा, जिसमें से 43 मैच में क्या हुआ, टारगेट डिफेंड हुआ, और 63 मैच में क्या हुआ, टारगेट चेज। और दोस्तों एक मैच में क्या रहा, टारगेट टाई रहा। मतलब यहाँ के मैदान पे ज्यादा मैचों में क्या होता है, टारगेट चेज होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 157, एक सौ सत्तावन रन। टारगेट चेज की बात करें तो 153, एक सौ तिरपन के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 169, एक सौ उनहत्तर प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 153 से 169 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ये बराबरी का आ गया, चेंज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। इस मैदान का जो फर्स्ट इनिंग का हाईएस्ट स्कोर है दो उन्नीस रन जो कि सनराइजर्स हैदराबाद के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 59 ऑल आउट जो कि लाहौर कलंदर्स के नाम पर है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में 150 के नीचे 38 टाइम स्कोर बन चुका है। 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में फर्स्ट इनिंग में 34 टाइम स्कोर बन चुका है। 170 से 189 के बीच में फर्स्ट इनिंग में 24 टाइम स्कोर बन चुका है। 190 या इससे ज़्यादा फर्स्ट इनिंग में 11 यानी 11 बार स्कोर बन चुका है। तो स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद क्या लग रहा है? यही लग रहा है यहाँ पे जो मैच होते हैं या तो मीडियम स्कोरिंग होता है या लो स्कोरिंग होते हैं, मतलब ज़्यादा यही हुए हैं, हाई स्कोरिंग कम हुए हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो पिच है ना वो हार्ड है, मतलब जब पिच फ्रेश रहता है तो बल्ले पे बहुत अच्छे से आता है, तो जो मैच होता है हाई स्कोरिंग होता है। तो अगर हम अभी की बात करें तो यहाँ पे एक मैच खेला जा चुका है, तो उतना टूटा नहीं, इतना ख़राब नहीं हुआ यहाँ का पिच, तो हम कह सकते हैं ये जो पिच है ना अभी भी फ्रेश है। तो मतलब जो आज का मैच है ना ये थोड़ा सा हाई स्कोरिंग हो सकता है। जब हाई स्कोरिंग होगा तो ज़्यादा बल्लेबाजों को अपनी टीम में रखना है, लेकिन सिर्फ बल्लेबाजों से काम थोड़ी ना चलेगा, क्योंकि गेंदबाज भी लेने होते हैं और ऑलराउंडर्स भी लेने होते हैं। अगर हम यहाँ की बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 58 मीटर से 70 मीटर की, मतलब ठीक ठाक बाउंड्री है। और जब पिच फ्रेश होता है तो चौके छक्के यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लगते हैं, लेकिन जो तेज़ गेंदबाज न्यू बॉल से गेंदबाजी करने आएंगे और स्विंग करवाते हैं उनको एक आधा दो विकेट मिल सकता है, तो उन गेंदबाजों को अपनी टीम में रखें। बाकी जो बल्लेबाज शुरू में बल्लेबाजी करने आते हैं, जो सीम के साथ थोड़ा सा बच जाते हैं, और जो मिडिल ऑर्डर में तीसरे चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं, तो उनको तो आपको अपनी टीम में रखना है, क्योंकि वो आज के मैच में तोड़ेंगे, ज़्यादा रन बनाएंगे। बाकी जब बॉल थोड़ा सा पुराना हो जाता है ना, जो स्पिनर्स गेंदबाज है उनको भी विकेट मिलते हैं, तो स्पिनर गेंदबाजों को भी आपको अपनी टीम में रखना है। I think ऐसे कम मजा आ रहा है, एक एक प्लेयर के बारे में जानते हैं तब ज़्यादा मजा आएगा, ज़्यादा समझ में आएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे एलेक्स हेल्स की। मुझे लगता है एलेक्स हेल्स आज के मैच में ना साठ सत्तर या मुझे लगता है शतक भी मार सकते हैं। कौन? एलेक्स हेल्स। तो इनको आपको अपनी टीम में रखना है, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। एडम लाइथ की बात करें तो मुझे लगता है एडम लाइथ भी चालीस पचास रनों की तेज तर्रार पारी खेलेंगे, तो इनको भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए और हो सके तो इनको भी कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना चाहिए। कॉलिन मुनरो की बात करें तो कॉलिन मुनरो भी तेज तर्रार तीस पैंतीस रन की पारी खेलने वाले हैं, तो आप इनको भी अपनी टीम में रख सकते हैं। सैम बिलिंग्स की बात करें, या तो बल्लेबाजी का मौका नहीं आएगा, अगर आएगा तो पाँच दस पंद्रह बस ऐसे ही बना पाएंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। रोहन मुस्तफ़ा की बात करें तो मुझे लगता है ना तो बल्ले से कुछ कर पाएंगे ना गेंद से कुछ कर पाएंगे, तो रोहन मुस्तफ़ा से भी ना आप थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। सरफेन रदरफोर्ड की बात करें तो I think इनकी भी बल्लेबाजी का नंबर बहुत मुश्किल से आएगा, अगर आएगा तो आठ दस या पंद्रह ही ऐसे ही बना पाएंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। किससे? सरफेन रदरफोर्ड से। टॉम करन की बात करें तो जब सरफेन रदरफोर्ड का बल्लेबाजी का नंबर नहीं आएगा तो टॉम करन का कहां से आएगा, लेकिन टॉम करन ना आज के मैच में बढ़िया गेंदबाजी करेंगे, किफ़ायती I think ना रहे लेकिन थोड़ा महंगे हो, लेकिन इसके साथ दो तीन विकेट निकालेंगे। कौन? टॉम करन, तो इनको ना आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। रूबल ट्रपलमैन की बात करें तो रूबल ट्रपलमैन को एक आधा विकेट मिल सकता है, लेकिन इसके साथ काफ़ी ज़्यादा महंगे साबित होंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। सारिज अहमद की बात करें तो I think Shariz Ahmad भी ना आज के मैच में थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, विकेट एक आधा मिल सकता है लेकिन महंगे साबित होंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। जैक लिंटोट की बात करें तो ये मुझे लगता है किफ़ायती भी होंगे और एक दो या तीन विकेट भी निकालेंगे तो जैक लिंटोट को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। अगर हम बात करें टाइमल मिल्स की तो ये किफ़ायती रहेंगे, विकेट हो सकता है एक आता ही मिले, ज़्यादा ना मिले, लेकिन किफ़ायती रहेंगे। तो अगर आपकी मर्जी है टाइमल मिल्स को रखना चाहे तो रख सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्जी, मतलब रख भी सकते हैं नहीं भी रख सकते। एम एन लुइस की बात करें तो पिछले मैच में ना चले, फ्लॉप हो गए और मुझे लगता है आज की भी मैच में ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, दस बारह पंद्रह बस ऐसे ही निपट जाएंगे। तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच कर रहें। रहमानुल्लाह गुरबाज की बात करें तो पिछले मैच में ठीक ठाक पारी खेली, तो मुझे लगता है आज की भी मैच में ठीक ठाक नहीं जबरदस्त पारी खेलेंगे साठ सत्तर रनों की, तो इनको आपको अपनी टीम में रखना है, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी करना है। डेविड मलान की बात करें तो ये भी ना चालीस पचास की पारी खेल सकते हैं आज के मैच में, तो डेविड मलान को भी आपको अपनी टीम में रखना है। अगर दो तीन टीम कर रहे हैं, बना रहे हैं, तो इनको भी कैप्टन या वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। जॉय डेनली की बात करें तो I think Joy Denly दस बारह पंद्रह बस ऐसे ही निपट जाएंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पे टॉम कोहलर कोडमोर की, तो टॉम कोहलर कोडमोर भी लंबी पारी ना खेल पाएंगे, पाँच दस या पंद्रह बना के निपट जाएंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। मोइन अली की बात करें तो मुझे लगता है तीस चालीस की पारी भी खेलेंगे, गेंदबाजी करने आएंगे, एक आधा या दो विकेट निकालेंगे, तो मोइन अली को आपको अपनी टीम में रखना है और हो सके तो इनको भी कैप्टन एंड वाइस कैप्टन कर सकते। मोहम्मद नबी की बात करें तो मुझे लगता है नबी को ना एक आध विकेट तो मिल जाएगा, लेकिन इसके अलावा थोड़ा सा महंगे साबित होंगे और बल्ले से ज़्यादा कुछ ना कर पाएंगे, तो मोहम्मद नबी से आप थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। क्रिस वॉक्स की बात करें तो मुझे लगता है आज के मैच में ना दो तीन विकेट निकाल सकते हो, किफायती भी रहेंगे। कौन? क्रिस वॉक्स, तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए। कार्तिक मेयप्पन की बात करें तो कार्तिक मेयप्पन भी ना आज के मैच में थोड़ा सा किफायती रहेंगे, विकेट हो सकता है एक आता मिले, ज़्यादा ना मिले, लेकिन किफायती रहेंगे, तो आप ना कार्तिक मेयप्पन को भी अपनी टीम में रख सकते हैं। अगर एक विकेट के साथ दो विकेट निकाल लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा हमारे लिए। वहीं अगर हम बात करें नवीनुल हक की तो मुझे लगता है इनकी पिटाई होगी, ये महंगे साबित होंगे, विकेट एक आता मिल जाएगा लेकिन महंगे साबित होंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। किससे? नवीनुल हक से। जुनैद सिद्दीकी की बात करें तो मुझे लगता है इनकी भी पिटाई होगी जुनैद सिद्दीकी की, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। विकेट एक आता मिल सकता है लेकिन काफ़ी ज़्यादा महंगे साबित हो गए, मतलब चालीस पचास रन खा लेंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। तो हमने यहाँ पे सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया कि इनकी परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है और कौन हो सकता है फ्लॉप। तो उम्मीद है ना इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी फंटेसी क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं तो ये रही मेरी टीम। ये जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ही ज़्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई। होता क्या वो सारी एनालिसिस मैं ना वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं थक जाऊंगा, इसलिए सारी एनालिसिस पहले कर ली, बस आपके लिए परफेक्ट टीम बनाकर दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो करना क्या, डिस्क्रिप्शन में जाना, वहां पे लिंक मिलेगी, ज्वाइन कर लेना है। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको इस मैच की जो फाइनल टीम होगी ना वो मेरे Telegram पे मिल जाएगी। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लेंगे, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.